Hey guys, welcome to study and grow YouTube platform. और इस वीडियो में हम बात करेंगे human eye की। human eye में क्या-क्या वर्किंग होती है और कौन-कौन से पार्ट इन्वॉल्व होते हैं इसकी वर्किंग में, उन सबको हम डिटेल से देखने वाले हैं। तो ये इसका डायग्राम है और इस डायग्राम को अगर हम ऑब्जर्व करें तो इसके सारे पार्ट्स को हमको देखना है। तो यहाँ पे देखो कि सबसे जो आउटर वाला पार्ट है वो है कॉर्निया। कॉर्निया जो है हमारी आई के सबसे आउटर वाला पार्ट होता है। अब ये आउटर वाला पार्ट है तो जो सब, जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को देखेंगे गाइस तो वो सबसे पहले लाइट एंटर होगी वो कॉर्निया से होगी। तो कॉर्निया जो है सबसे पहले उस लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा। तो सबसे पहला रिफ्लेक्शन हमारी आई में होता है कॉर्निया से। अगर मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाऊँ एक, मान लो मैंने यहाँ पे ट्री बना दिया, इस ट्री को हमको ऑब्जर्व करना है तो इस ट्री से लाइट हमारी आई में आनी चाहिए। अब लाइट आएगी तो सबसे पहले कॉर्निया से टकराएगी और कॉर्निया उसको क्या कर देगा, हल्का सा रिफ्लेक्शन कर देगा ताकि वो फोकस होके हमारे लेंस पे जा सके। अब जैसे ही हम कॉर्निया के बाद अगले पार्ट पे चलते हैं तो वो है हमारा एंटेरियर चेम्बर। एंटेरियर चेम्बर में एक लिक्विड भरा होता है गाइस, यहाँ पे एक लिक्विड भरा होता है जिसको हम बोलते हैं एक्वास ह्यूमर्स। उस लिक्विड को हम क्या नाम देते हैं, एक्वास ह्यूमर्स। एक्वास ह्यूमर्स जो है वो आई लेंस और कॉर्निया के बीच में भरा होता है। मतलब ये वाला पार्ट तो लेंस का आ जाता है और ये कॉर्निया का पार्ट है, इसके बीच में यहाँ पे जो है वो लिक्विड भरा होता है। अब इस लिक्विड का काम क्या है कि जो कॉर्निया है, जो कॉर्निया है और जो हमारा लेंस है, इसके बीच में लिक्विड भरा हुआ है यहाँ पे। ये क्या करता है, इस लेंस को और इस लेंस से जो भी मसल्स लगी होती है उनको सपोर्ट देता है और हमारी आई को कोलैप्स होने से बचाता है। और साथ ही जो, अ, न्यूट्रिएंट्स है वो भी इसी से, जो लेंस है उनके सिलेरी मसल्स है या फिर अदर पार्ट है उनको प्रोवाइड करता है, जो भी न्यूट्रिशन वाला पार्ट है। तो ये हो गया एंटेरियर चैम्बर वाला पार्ट जिसमें कौन सा लिक्विड भरा होता है, एक्वस ह्यूमर्स भरा होता है। अब इसके आगे हम चलते हैं तो अगला पार्ट आता है pupil. This is pupil, this is pupil. अब pupil का काम क्या होता है कि जो सबसे हमारा आंख में जो एंटरिंग वाला पॉइंट है, जब लाइट एंटर करती है तो वो एक, अ, एक गेट मान लो, जो हमारा गेट है जो खुलता है तो कोई हम अंदर जाते हैं, उसी तरह से जब ये खुलता है pupil तो लाइट अंदर जाती है और इसको कंट्रोल करती है irish. तो irish जब ऊपर से फोर्स लगाएगी तो pupil का साइज हो जाएगा छोटा, और जब irish ऊपर वापस खींचेगी तो pupil का साइज हो जाएगा बड़ा। तो ये डिपेंड्स करता है कि लाइट की इंटेंसिटी कितनी है। जितनी भी लाइट हमारी आई को चाहिए उस हिसाब से pupil और irish, irish जो है pupil को क्या करता है, एडजस्ट करता रहता है। जैसे इसका एग्जांपल लेते हैं कि जब हम धूप में जाते हैं छत पे तो हम उस धूप में अगर कुछ काम करके वापस नीचे आते हैं तो हमको कुछ थोड़ी देर के लिए दिखाई नहीं देता है। क्यों? क्योंकि जब ऊपर जब छत पे गए तो वहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा थी, तो हमारी आई को डैमेज ना हो इसलिए pupil का साइज छोटा हो जाता है, pupil का साइज हो जाता है स्मॉल। और जब वापस हम नीचे आते हैं तो pupil का साइज हो जाता है लार्ज, तो धीरे धीरे लार्ज होता है, इसलिए हमको थोड़ी देर बाद सब कुछ दिखाई देने लगता है। पर हम सडनली जब नीचे आते हैं स्मॉल साइज के साथ उसके, तो हमको रूम का कुछ भी दिखाई नहीं देता है। तो इस तरह से ये वर्क करता है। तो pupil क्या है, एक अपर्चर की तरह है, एक, एक क्या बेसिकली ये एंट्रेंस प्रोवाइड करता है, एंट्रेंस प्रोवाइड करता है लाइट को कि लाइट यहाँ से एंटर होगी। और irish क्या है, इसको कंट्रोल करता है कि इसकी साइज कितनी रखनी है। तो ये पार्ट भी हो गया। अब आगे चलते हैं, तो अब लाइट इसके बाद जाती है लेंस के ऊपर। जो हमारा आई लेंस है उसके ऊपर इस वाले पार्ट में जो आई लेंस लगा होता है, बेसिकली हमारी आई में होता है कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस होता है। तो कॉन्वेक्स लेंस पे जब लाइट जाती है तो लाइट क्या करेगी, कॉन्वेक्स लेंस का काम क्या होता है, उसको, उसको कन्वर्स करना एक पॉइंट पे। तो ये इसको यहाँ पे कन्वर्स कर देती है और यहाँ पे जो है इमेज बन जाती है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे इमेज बन जाएगी। और इमेज किसके ऊपर बनती है, बेसिकली retina के ऊपर। ये स्क्रीन है, ये जो पूरी है ये स्क्रीन है, ये स्क्रीन है retina. वो इस retina के ऊपर बहुत सारी सेल्स होती है जो इसमें रिस्पॉन्सिबल होती है। उसमें कुछ सेल्स है, एक तो मैकुला है, एक ये है फोविया। मैकुला का काम क्या होता है कि मैकुला हमारे जो <clears throat> कोई भी चीज़ हम देखते हैं उसमें कंसंट्रेशन को बढ़ाती है, जैसे फॉर एग्जांपल कलर इंटेंसिटी को बढ़ा रही है, या फिर जो फोविया है ये क्या करती है, ये भी किसी भी चीज़ में, जैसे मान लो हम रीडिंग कर रहे हैं, तो रीडिंग कर रहे हैं तो जो अक्षर है किसी भी बुक के, तो ये दोनों उसी में रिस्पॉन्सिबल है कि किसी भी चीज़ की इंटेंसिटी कितनी दिखानी है हमको, उसको कितना एक्यूरेट दिखाना है, उसके लिए ये मैकुला और फोविया रिस्पॉन्सिबल होती है। अब यहाँ पे एक लिक्विड भरा होता है, विट्रस जेल या विट्रस ह्यूमर्स भी इसको कहते हैं। ये पूरा जो आई बॉल वाला पार्ट है इसमें ये लिक्विड भरा होता है। ये लिक्विड का काम क्या होता है कि जो हमारी यहाँ पे जो मसल्स हैं इनको रिलैक्स रखना, और पूरी जो मसल्स रिलैक्स रहेगी, विट्रस जेल जो हमारी आँख के अंदर जो मसल्स है उसको रिलैक्स रखता है, और साथ में जो भी इसको कोलैप्स होने से बचाता है, प्रेशर मेंटेन करता है, टेम्परेचर मेंटेन करता है। तो ये सारे इसके फंक्शन होते हैं। तो लेंस, लेंस कौन सा है, कॉन्वेक्स लेंस, जिसने लाइट को कन्वर्स किया retina पे, retina पे इमेज फॉर्म होती है। अब बेसिकली मान लो हमने यहाँ पे ऑब्जेक्ट लिया एक कोई, तो यहाँ से अगर लाइट आई तो लाइट, लाइट एंटर हुई और इसको इमेज बन गई retina पे। जो इमेज बनती है गाइज retina पे वो होती है उल्टी।
क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट तो सीधा है पर इमेज बनती है उल्टी। अब ये उल्टी इमेज को हमको सीधा देखना है तो उसके लिए काम आती है ऑप्टिक नर्व। ऑप्टिक नर्व क्या होता है कि ये जो नर्व है ये ब्रेन तक जाती है और ब्रेन को सिग्नल भेजती है, तो वहाँ पे जाके क्या होता है कि हमको सेंस होता है कि ऑब्जेक्ट किस तरह का है, तो वहाँ पे ऑप्टिक नर्व इसमें रिस्पॉन्सिबल होती है। अब यहाँ पे कुछ और पार्ट देखते हैं गाइस। यहाँ पे देखो यह है रेक्टस मसल्स और ये भी है रेक्टस मसल्स, ये सुपीरियर है, ये इंटीरियर इन्फीरियर है। तो सुपीरियर इनका मसल्स का काम क्या होता है, जब भी हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं गाइस तो अपनी आंखें घुमाते हैं, या तो लेफ्ट में या राइट में, हमको राइट में देखना है तो हल्की से आके बेंड करते हैं। तो ये मसल्स क्या करती है, हमारी जो आई बॉल होती है उनको होल्ड करके रखती है ताकि हमें फ्लेक्सिबिलिटी मिल सके किसी भी चीज़ को देखने में। अब यहाँ पे कौन सा पार्ट बच जाता है, ये बढ़ जाता है सिलियरी मसल्स या सिलियरी बॉडी। सिलियरी बॉडी का काम क्या है गाइस, ये देखो यहाँ पे इस लेंस से कनेक्टेड है, ये है इस लेंस से कनेक्टेड। तो लेंस की फोकस, फोकल लेंथ जो है उसको घटाना बढ़ाने का काम होता है सिलियरी बॉडी का। मान लो कोई ऑब्जेक्ट पास में है तो उसको देखने के लिए अलग फोकल लेंथ चाहिए, जो दूर है उसको देखने के लिए अलग फोकल लेंथ चाहिए। तो सिलियरी मसल्स हमारे eye lens, eye lens basically जो है, मान लो मैं ऐसा समझाऊं कि ये आई लेंस है और उधर सिलियरी मसल्स लगी हुई है। तो सिलियरी मसल जब कॉन्ट्रैक्ट होगी तो आई लेंस को मोटा कर देगी, और मोटा कर देगी तो इसकी फोकल लेंथ इंक्रीज हो जाएगी, इसकी फोकल लेंथ इंक्रीज हो जाएगी। अगर आई लेंस ये सिलियरी मसल पीछे खींचेगी तो या लेंस हो जाएगा पतला और फोकल लेंथ हो जाएगी डिक्रीज। तो ये ऑब्जेक्ट के हिसाब से लेंस को एडजस्ट करती है। तो बेसिकली एक तो स्टैंड की तरह काम कर रही है जो लेंस है उसके स्टैंड की तरफ, और दूसरा उसको फोकल लेंथ को एडजस्ट करने में काम कर रही है। तो इस तरह से इसके सारे पार्ट्स को हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, देख सकते हैं। एक और पार्ट है गाइस, ये है कोरोइड। कोरोइड को हम देखें तो ये देखो ये मिडल वाला पार्ट है, मिडल वाला पार्ट है बेसिकली इसमें ब्लड मसल्स हैं, और ब्लड की जो सप्लाई होती है आई को, ये मसल्स के साथ जो न्यूट्रिशन हो रहा है ये सब कहाँ से आ रहा है, इन्हीं मसल्स से आ रहा है, कोरोइड से आ रहा है। तो बेसिकली ये मसल्स है, कौन सी मसल्स है, ब्लड की मसल्स है। तो ये प्रोवाइड करती है, नरिशमेंट प्रोवाइड करती है जो हम खाते पीते हैं। बेसिकली हमारी आई को चाहिए होता है विटामिन ए, तो वो सब न्यूट्रिशमेंट कहाँ से आता है, इन्हीं से आता है। तो गाइज ये पूरा स्ट्रक्चर था human eye का। सबसे पहले कॉर्निया, कॉर्निया सबसे पहला रिफ्लेक्शन करता है, उसके बाद लाइट आती है pupil में, pupil को कंट्रोल करता है irish, और irish के बाद उसके बाद जो लाइट जाती है वो जाती है लेंस में, लेंस उसको retina पे डालता है, और retina पे जो मैकुलर फोविया है ये हमें इमेज की कंसंट्रेशन के बारे में बताती है कि वो किस तरह से है। जैसे हम कोई रीडिंग करते हैं, हम कोई हमको दूर का ऑब्जेक्ट देखना है, उस सबका कंसंट्रेशन कितना रखना है वो ये ही हमको बताती है।
retina पे इमेज उल्टा बनता है तो ऑप्टिक नर्व वो हमारे ब्रेन को बताती है और वहाँ से हमको रिस्पॉन्स मिलता है सीधा इमेज का। कोरोइड क्या होती है? सप्लाई ऑफ ब्लड और जो न्यूरिशमेंट होता है वो। विट्रस जेल हमारी आई को कोलेप्स होने से बचाता है, चिपचिपा बनाता है सारे जो भी पार्ट्स हैं उनको, ठीक है। उसके बाद ये सुपीरियर रेक्टस मसल है और इंफीरियर रेक्टस मसल है, ये क्या करती है, जो हमारी आई की मूवमेंट होती है उसको कंट्रोल करता है। सिलेरी मसल्स लेंस की फोकल लेंथ को, और जो एंटेरियर चैम्बर है वो एक्वा ह्यूमर्स, उसमें लिक्विड भरा होता है जो किसके बीच में होता है, लेंस और कॉर्निया के बीच में। ये लेंस और कॉर्निया के बीच में वाला लिक्विड है और ये retina और लेंस के बीच में वाला लिक्विड है विट्रस जेल। तो ये पूरी वर्किंग है हमारी आई की। तो गाइज इसको आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। Light is focused primarily by cornea, the clear front surface of the eye which act like a camera lens. Camera lens की तरह ये बिहेव करती है। दूसरा है iris of eye function like a diaphragm of camera. Camera के डायाफ्राम की तरह काम करती है, controlling the amount of light, कितने अमाउंट की लाइट अंदर जानी है उसको कंट्रोल करती है, ठीक है। इसके बाद जो लाइट होती है वो उसको ये कंट्रोल कर लेती है, और किसकी वजह से कंट्रोल करती है, pupil की वजह से। pupil के साइज को ये एडजस्ट करती है, उससे लाइट अंदर जाती है। उसके बाद लाइट जाती है हमारे लेंस पे, क्रिस्टलाइन लेंस जिसको हम नाम देते हैं, जो pupil के पीछे होता है, और वो फर्दर लाइट को फोकस करता है, जिसको बोलते हैं process of accommodation. Process of accommodation का क्या मतलब है, लाइट को जो लेंस के द्वारा जो फोकस किया जाता है उसको बोलते हैं प्रोसेस ऑफ अकोमोडेशन। अब ये जो लेंस है ये आ, अपने आप को एडजस्ट करता है और ऑटो फोकस करता है कैमरे के लेंस की तरह। और बेसिकली ये कौन सा लेंस है हमारी आई में, कॉन्वेक्स लेंस होता है। उसके बाद light focused by cornea और क्रिस्टलाइन लेंस, दोनों ने लाइट को फोकस कर दिया और ये किसके पास पहुँचती है, retina के ऊपर। Light sensitive inner lining of the back of the eye, जो हमारी आई के बैक साइड में एक लेयर होती है वो है लाइट सेंसिटिव होती है, जिसको हम retina नाम देते हैं। और retina क्या करता है, acts like electronic image sensor of digital camera. Digital camera में जो सेंसर होता है इमेज का, उस तरह ये काम करता है, इस पर इमेज का फॉर्मेशन होता है basically. Retina convert optical image to electronic image. Retina उस इमेज जो बनी है ऑप्टिकल इमेज उसको इलेक्ट्रॉनिक इमेज में कन्वर्ट कर देता है, और ऑप्टिक जो नर्व होती है वो ट्रांसमिट करती है सिग्नल विजुअल कॉर्टेक्स को। विजुअल कॉर्टेक्स जो है हमें दिखाता है कि जो हमने क्या देखा है, कौन से ऑब्जेक्ट को हम देख रहे हैं। तो बेसिकली ये ब्रेन में जाता है सिग्नल और वापस आता है कन्वर्ट होकर, जिससे हमको पता चलता है। तो गाइस ये पूरी वर्किंग थी आई की, आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आता है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.